ये कार्यक्रम सत्य घटनाओं से प्रेरित है। जिनके साथ ये घटनाएं घटी उसकी वास्तविकता उन्हीं तक सीमित है। भूत प्रेतों और अपसामान्य विषयों के होने पर चैनल कोई दावा नहीं करता और ना ही प्रोत्साहन करता है। बस एक दावा करता है और वो है डर।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जितेंद्र सिंह और मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस चैनल पर हम आपके लिए लाते रहते हैं कुछ दिल दहला देने वाली रहस्यमय भूतिया कहानियां। तो चलिए सुनते हैं आज की कहानी को। मेरी माँ तेरही से है और मेरे पापा पहाड़ से है। मेरी माँ और पापा की लव मैरिज हुई थी। ये जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये मुझे मेरी मम्मी की बड़ी बहन ने बताई थी। ये सब मेरे नाना जी के साथ हुआ था। जो मौसी ने बताया कि एक बार नाना की बहन की सास की डेथ हो गई थी, तो नाना जी उनके यहाँ गए हुए थे। उनका घर नाना के घर से आठ नौ घंटे की दूरी पर था और उन दिनों घड़ी वगैरह भी नहीं हुआ करती थी, इसीलिए टाइम का अंदाजा ही लगाया ही जाता था। तो नाना उस दिन घर वापस आने वाले थे। उन्होंने सोचा कि अगर सुबह जल्दी निकल गया तो दोपहर तक घर जरूर पहुंचूंगा। ये सोचकर अगले दिन सुबह सुबह ही घर से निकल पड़े। उस वक्त रात हो रखी थी, सुबह होने में काफी टाइम था। रास्ता बिल्कुल सुनसान था और जंगलों के बीच से होकर जाता था। नाना जी जंगल से होते हुए जाने लगे, लेकिन कुछ दूर जाने के बाद उन्होंने एक बहुत ही अजीब सी चीज देखी। उन्होंने देखा कि जंगल के दो पेड़ आपस में बातें कर रहे थे और जोर-जोर से हंस रहे थे। जब नाना ने उन पेड़ों की तरफ देखा था तब वो ज्यादा बड़े नहीं थे, लेकिन उनके देखते ही देखते वो पेड़ बड़े और बड़े होते चले गए और तभी अचानक ना जाने कहाँ से वहाँ पांच छह लोग आ गए और उनको पीटने लगे। नाना जी कुछ नहीं बोले, बस चुपचाप मार खाते रहे। फिर कुछ देर बाद उन लोगों ने नाना जी को पीटना बंद किया और उनसे बातें करने लगे। वो बिल्कुल इंसानों जैसे ही थे और वैसे ही बातें कर रहे थे।
उन्होंने बातें की कि वो प्रेत हैं और ये उनका इलाका है और इंसानों का रात में यहाँ आना मना है। तो नाना ने उन सबसे माफ़ी मांगी और अपने रास्ते चले गए। लेकिन उस दिन के बाद से नाना जी को अक्सर भूत दिखाई देने लगे। मौसी ने बताया कि नाना की मौत से तीन दिन पहले उनको सपना आया था। उन्होंने देखा कि सपने में एक आदमी उनके पास आया और तीन बार बोला कि अब तुम्हारा जाने का टाइम हो गया है, और तीन दिन बाद ही नाना जी की मौत हो गई। और ये कहानी यही ख़त्म हो जाती है। मेरा नाम है जितेंद्र सिंह और ये थी आज की कहानी। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो इस कहानी को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करें। और दोस्तों, अगर आप ऐसी ही कहानियां और देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पर सेट करना ना भूलें और हमारी बाकी वीडियोस भी ज़रूर देखें। वीडियो पूरी देखने के लिए धन्यवाद।